Hello everyone, welcome back to Edu Study X. तो हम करेंगे आज का पेपर एनालाइज, यानी कि 11th Feb shift 2 NTPC। हम NTPC के पेपर को एनालाइज कर रहे हैं। आप जो सुनते रहते हैं वो कॉमन लैंग्वेज में एनालिसिस करेंगे हम आज। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आज के एग्ज़ाम के लेवल की, यानी कि level of exam. Level of exam. तो अगर आप लेवल ले लो ना <clears throat> तो आप ये मान लो कि जो हमारा मैथ्स है वो plus twenty percent, G S, G S में कहूँगा प्लस ट्वेंटी टू परसेंट, और आपका रीजनिंग काफ़ी ईजी आया, रीजनिंग आ गया plus eighteen percent. Average attempt, जैसे कि हम अपने हर वीडियो में बात करते हैं एवरेज अटैम्प्ट की, तो जो आपका एवरेज अटैम्प्ट है वो एवरेज अटैम्प्ट है seventy to seventy five, seventy two seventy five. अभी अटैम्प्ट ये थोड़ा सा एवरेज अटैम्प्ट बढ़ गया है बिकॉज सभी लोग एनालिसिस देख कर जा रहे हैं और काफ़ी सारे क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, तो काफ़ी लोग अटैम्प्ट कर पा रहे हैं। तो आपको अगर अपना सिलेक्शन इंश्योर करना है, फर्स्ट वीडियो से बार बार हर वीडियो में बोलता हूँ, सिलेक्शन इंश्योर करना है तो भाई 85 प्लस अप करके आओ विद 95% प्लस एक्यूरेसी, ईजिली सिलेक्ट हो जाओगे, कोई ज़्यादा दिक्कत आनी नहीं चाहिए। अब हम शुरू करते हैं हमारे आज के क्वेश्चंस। इसे कंफ्यूज नहीं होना है, shift first and shift second. हम देखेंगे कि वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं होगा तो हम शिफ्ट फर्स्ट को भी डिस्कस कर लेंगे, बट प्राइमरी फोकस हम प्राइमरी फोकस में हम, अ, डिस्कस करेंगे अपनी सेकंड शिफ्ट के क्वेश्चंस को। <clears throat> चलिए पहला क्वेश्चन मैथ्स का question, easy question, what will be the sum of squares of consecutive natural numbers. अच्छा जी, कंसेक्यूटिव नेचुरल नंबर्स के स्क्वायर का सम पूछा गया है। अब कल का अगर आप क्वेश्चन देखो ना, तो कल आपसे कुछ ऐसा ही क्वेश्चन कल भी पूछा गया था, सेम, अ, फॉर्मूले पर बेस। वो ऐसा था कि आपसे कहा था two square plus three square plus dot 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 बन जाओ भाई, हाँ, plus dot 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 plus eighteen square, हाँ एटीन स्क्वायर, आपसे इसकी वैल्यू पूछी गई थी। तो कल भी हमने सेम फॉर्मूला यूज़ किया था। आज अगर आपसे, आज तो सीधा आपसे डायरेक्ट उन्होंने फॉर्मूला ही पूछ लिया, तो फॉर्मूला आपका हो जाएगा N, sorry N into N plus one into two N plus one by six. ये हो गया आपका फॉर्मूला। आगे बढ़ते हैं, कोणार्क मंदिर कहाँ पर स्थित है? कोणार्क मंदिर पूछा गया, कोणार्क टेम्पल कहाँ पर है? वो है आपका उड़ीसा में। माफ़ कीजिएगा, थोड़ा सा हिंदी में जो हमारा आईपैड है उसने गड़बड़ियाँ कर दी हैं, टाइप हमने सही किया था बट इन, इसने फॉर्मेटिंग में चेंज कर दिया है, तो सॉरी फॉर दैट। इंग्लिश में आप देख लीजिए, where is Konark temple located, तो वो है आपका उड़ीसा में। अब और भी कुछ इंपॉर्टेंट टेम्पल्स हमने आपके लिए यहाँ पर लिख रखे हैं, ताकि अगर आपका एग्जाम कल है या परसों की किसी भी शिफ्ट्स में है या फेज़ 4 में है, तो आप इन, इनके लिए तैयार रहें। जैसे कि हमने पहले आपको प्रेडिक्ट करके बताया था कि हो सकता है आपसे <clears throat> विक्रमशिला यूनिवर्सिटी पूछी जाए, वो पूछी भी गई थी। तो ऐसे आप हमारे इस पर भी ध्यान दीजिएगा, शायद इसमें से कोई क्वेश्चन पूछ लिया जाए। आपका केदारनाथ टेम्पल कहाँ है? उत्तराखंड में। बद्रीनाथ उत्तराखंड में, ये देखिए फॉर्मेटिंग में गड़बड़ हो रही है, अभी भी हो रही है। वैष्णो देवी जो आपका टेम्पल है वो कहाँ है? वो है जम्मू में। स्वर्ण मंदिर यानी गोल्डन टेम्पल अमृतसर।
काशी विश्वनाथ मंदिर वाराणसी, जैसे कि नाम से ही क्लियर है। स्वामी नारायण अक्षरधाम मंदिर दैट इज़ दिल्ली, दिल्ली। और Amarnath Jammu and Kashmir, Jammu and Kashmir. Dilwara temple आपका वो है माउंट आबू राजस्थान, माउंट आबू राजस्थान। अब आपसे क्वेश्चन पूछा गया Indira Gandhi centre for research, ये कहाँ पर है? ये आपका है चेन्नई। ये आपका कहाँ पर है? चेन्नई। मॉर्निंग की शिफ्ट में क्वेश्चन बार्क से आया था, भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर, वो भी हमने अपने शिफ्ट में करा रखा है, प्लीज़ उस वीडियो को देखिए अगर आपने नहीं देखा है। आपसे पूछा गया क्रिप्स मिशन, तो क्रिप्स मिशन आया था नाइनटी, मार्च 1942 में। आगे बढ़ते हैं, वीडियो को हम छोटे से छोटा रखने का ट्राई कर रहे हैं। जो आपका करनाल फोर्ट है वो आपसे पूछा गया कहाँ है, तो वो पूछा गया आपसे दिल्ली में। ये देखिए रिपीटेड क्वेश्चन। अगला जो हम नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे वो ये रिपीटेड क्वेश्चन है, that is full form of COBOL, that is common business oriented language. ये फर्स्ट फेज फर्स्ट में भी पूछा गया, सेकंड में पूछा गया और Phase-3 में तो दो बार पूछा जा चुका है। सोचिए कितना ज़्यादा रिपीट हुआ है क्वेश्चन। अब आपसे पूछा गया sonar is used in, sonar किस लिए यूज़ किया जाता है? सोनार यूज़ किया जाता है measuring the depth of sea, यानी कि जो समुद्र, समुद्र की गहराई होती है उसको नापने के लिए हम सोनार का यूज़ करते हैं। और सोनार का अगर आपसे फुल फॉर्म पूछा जाए तो हो जाएगा sound navigation, navigation, sound navigation and ranging, and ranging. Hope so सभी को पता होगा, जिसको नहीं पता होगा तो आप सीख लीजिए। अगर अच्छा <clears throat> अगर आपने वीडियो यहाँ पर देखा ना तो प्लीज़ मुझे आप कमेंट्स में रडार का फुल फॉर्म कमेंट करके जरूर बताइएगा, रडार और रडार का यूज़ हम किस लिए करते हैं। आगे बढ़ते हैं, which state has 5 deputy chief minister, कौन सा स्टेट है उसके 5 डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं? वो है आपका आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश। मैं वीडियो इसलिए वजह से जल्दी कर रहा हूँ क्योंकि आगे हमें मैथ्स के क्वेश्चन भी डिस्कस करने हैं, वीडियो लंबा ना हो, बार बार बोल रहा हूँ। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है A plus B plus C किसी काम को करते हैं 4 दिन में, ठीक है, ए करता है उसी काम को 16 दिन में और बी करता है 12 दिन में। तो आपसे भैया सिंपल से पूछ लिया गया कि सी कितने दिन में करेगा, सी कितने दिन में करेगा। तो हम बेसिक चीज़ को क्या करते हैं कि हम क्या करेंगे, सॉरी हम करेंगे 4, 16 और 12, इनका एलसीएम निकाल लेंगे। तो इनका एलसीएम कितना आ जाएगा भाई आप बता दोगे, इनका एलसीएम आ जाएगा 48, 48। तो एफिशिएंसी ए की कितनी आ जाएगी, सॉरी ये बी है, ए की एफिशिएंसी, बी की एफिशिएंसी आ जाएगी आपकी कितनी, 4, ए की एफिशिएंसी 3 और A plus B plus C तीनों की एफिशिएंसी आपकी कितनी आ जाएगी, 12। तो अब आप इसमें से ऐड करेंगे 4 3 7, यानी कि आपकी आ गई 12 माइनस सेवन। तो आप निकाल लो किसकी एफिशिएंसी, सी की, वो हो जाएगी आपकी 5। सी की एफिशिएंसी हो गई 5, काम करना है 48, तो टाइम लेगा अड़तालीस, अड़तालीस बटे पाँच डेज, अड़तालीस बटे पाँच डेज। अब फ्रैक्शन में दे रखा है, कैश में दे रखा है आंसर, वो आप देख लेना। अब ये क्वेश्चन भी थोड़ा सा हमारे महंगे आईपैड भाई साहब ने क्या किया कि फॉर्मेटिंग में इसको गड़बड़ कर दिया है। मैं आपको लिख देता हूँ कि क्वेश्चन कुछ ऐसा था, क्वेश्चन ऐसे है, x equal to root three plus one upon root three minus one और y equal to root three minus one upon root three plus one. ये क्वेश्चन है, आपको अब बताना क्या है, x square plus y square. X square plus y square आपसे पूछ लिया गया है। अच्छा, तो अब सबसे जो आपकी अप्रोच होनी चाहिए ना, ईजी अप्रोच आपके लिए क्या रहेगी, वो ये रहेगी, आप क्या करो ना, आप इसको होल स्क्वायर करके सॉल्व करो। वो क्यों? क्योंकि आप देख रहे हो ना कि x equal to one upon y है, x equal to one upon y है, आप ये कह सकते हो एक्स इंटू वाई बराबर वन आ रहा, आ रहा है। आप इनको मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आंसर वन हो जाएगा, तो आपको कैलकुलेट कम करना पड़ेगा। वो ऐसे कि आप जब इसको कन्वर्ट करोगे ना, क्या हम, भाई साहब आज गड़बड़ियों की तो हद हो गई, क्या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, x square plus y square equal to x plus y का whole square minus two x y. क्या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं? होप सो सभी समझ पा रहे होंगे। आप बोल लोगे कि हाँ भाई इजीली लिख सकते हैं इसको, बस हम, बस हमने टू एक्स वाई को उठा के इधर रख दिया है। अब आप क्या करोगे ना, एक्स प्लस वाई को इधर अंदर सॉल्व कर लो, ये हो जाएगा आपका रूट थ्री प्लस वन का whole square plus root three minus one का होल स्क्वायर अपॉन, अब a plus b a minus b का फॉर्मूला लगाओगे तो थ्री माइनस वन तो नीचे बचेगा टू, इसका होल स्क्वायर माइनस टू बचेगा सिर्फ। क्यों? क्योंकि अगर आप एक्स वाई को मल्टीप्लाई करोगे तो आपका ये कट जाएगा और ऐसे आपका ईजिली आंसर आ जाएगा। मैं फर्दर सॉल्व नहीं कर रहा हूँ, वीडियो लंबा हो जाएगा। होप सो आप सभी समझ पा रहे होंगे। चलिए अच्छा, आप सभी ने इतना नोट कर लिया होगा, आप इसको सॉल्व कर लीजिएगा। फिर भी आंसर आपका नहीं आता है तो कमेंट्स में हमें बता दीजिए, हम टेलीग्राम पे इसको आपका आंसर प्रोवाइड करा देंगे। और हाँ, अगर आपको इस पीडीएफ, ये आपको पीडीएफ फॉर्म में चाहिए जो हम क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे हैं, तो हमारे टेलीग्राम चैनल को ज़रूर से ज्वाइन कीजिए, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से इस पीडीएफ को जो, अ, डाउनलोड कर सकते हैं और भी काफ़ी सारा कंटेंट आपको वहाँ पर मिल जाएगा हमारे टेलीग्राम चैनल पर। आगे बढ़ते हैं। At a speed of 45 kilometre per, per hour a person wants to cover the distance of four by five kilometre, how much will he take, he will take. अच्छा, टाइम यहाँ पे स्किप हो गया है, तो अच्छा क्वेश्चन मैं आपको ईजी लैंग्वेज में एक्सप्लेन करता हूँ। वो ये है कि स्पीड आपको दे रखी है कितनी, एक आदमी है वही 45 किलोमीटर पर घंटे की रफ्तार से चलना चाहता है और उसे डिस्टेंस कितना कवर करना है, यानी दूरी उसे कितनी चलनी है, डिस्टेंस उसको कवर करना है चार बटे पाँच किलोमीटर। सॉरी सॉरी सॉरी, आप यहाँ पर एक चेंज कर लेना, वो ये कि डिस्टेंस आपका पाँच बटे चार है, पाँच बटे चार किलोमीटर है। ये फिगर उल्टी हमसे टाइप हो गई है, माफ़ी चाहता हूँ। पाँच बटे चार किलोमीटर आपकी डिस्टेंस है और स्पीड है आपकी पैंतालीस किलोमीटर पर आवर। अब आपसे पूछा गया है कि भैया टाइम बता दो हमको, कितना टाइम लगेगा। तो आप क्या करोगे, एक सिंपल सा फॉर्मूला होता है, time equal to distance upon speed. Tough लग रहा होगा क्वेश्चन, बट बहुत ईजी है, बस फॉर्मूले में रख देना। वो कैसे कि डिस्टेंस आपकी है पाँच बटे चार, आपने मेक श्योर कर लिया कि हाँ यूनिट यहाँ भी किलोमीटर में है, यहाँ भी किलोमीटर हमको गिवन है, तो हम सीधे सीधे पुट कर देंगे। पाँच, पाँच बटे चार ये हो गया। अब अपॉन में क्या करेंगे आप, स्पीड कर देंगे फोर्टी फाइव।
नाइन, यानी कि one upon thirty six hours. अब अगर आपको आंसर मिनट में दिया हो तो आप यहाँ सिक्सटी का मल्टीप्लाई कर लो, आपको अगर आंसर सेकंड में दिया हो तो यहाँ और सिक्सटी का मल्टीप्लाई कर लो। समझ पा रहे होंगे सभी लोग, सभी लोग समझ पा रहे होंगे। चलिए आगे बढ़ जाते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। मैथ्स का एक और क्वेश्चन हमारा, what will be the compound interest on a sum of rupees seventy five hundred lend it for two years at a rate of seven four percent yearly. यानी कि आपको क्या निकालना है, सी आई निकालना है। सी आई आपसे पूछा गया है। आपको जो परसे-, आपको जो प्रिंसिपल है आपका, मूलधन कितना है आपका, पचहत्तर सौ आपको मूलधन दिया है। कंपाउंड इंटरेस्ट पूछा गया है, चक्रवृद्धि, चक्रवृद्धि ब्याज पूछा गया है आपसे। और आपका जो रेट ऑफ इंटरेस्ट यानी ब्याज की दर है वो कितना है, चार परसेंट वार्षिक दर दर है आपकी। और आपको समय दिया गया है, समय दिए कितना है हमारा, दो साल। हम क्या करते हैं, अगर हम इसको रेशियो में बनाएंगे तो हमारा रेशियो क्या हो जाएगा, सौ रेशियो एक सौ चार। मैं आपको बेसिक से बता रहा हूँ, नहीं तो आपको याद होनी चाहिए वैल्यूज़, पच्चीस रेशियो छब्बीस ये बन जाएगा। अब टाइम हमारा दो साल है तो हम इसका स्क्वायर कर लेंगे, यानी कि छः पच्चीस का स्क्वायर छः सौ पच्चीस और छब्बीस का स्क्वायर छः सौ छिहत्तर। भैया एक से लेके चालीस तक या पचास तक स्क्वायर याद करके रखो, आपके लिए ही, आपके लिए ही हेल्पफुल रहेगा। अब हमें क्या निकालना है, हमें सी आई निकालनी है। हमें पता है हम सी आई निकालने के लिए क्या करते हैं, इन दोनों का डिफरेंस ले लेते हैं। इन दोनों का भी अब डिफरेंस कितना हो जाएगा, डिफरेंस हो गया आपका इक्यावन। यानी कि हमें अगर इक्यावन की वैल्यू मिल गई तो हमें आंसर हमारा मिल गया। अब छः सौ पच्चीस बराबर कितने हैं, पचहत्तर सौ के, six twenty five equal to seventy five hundred, पचहत्तर सौ के बराबर है। अब देखिए कैलकुलेशन हम ईजी कर लेते हैं, वो कैसे, इसको हम कर लेते हैं पच्चीस इंटू पच्चीस में ब्रेक, और इसको कर लेते हैं सेवेंटी फाइव इंटू हंड्रेड में ब्रेक। ये बता रहा हूँ वरना ये स्टेप आपका माइंड में करने वाला था जो हमने ब्रेक किया है। अब ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव थ्री से सेवेंटी फाइव और ये पच्चीस चौको सौ, एक बराबर आ गया आपका बारह, एक बराबर आ गया बारह। अब इक्यावन बराबर आप निकाल लेंगे, मल्टीप्लाई कर लेना और भैया अपना आंसर निकाल लेना। ठीक, आगे बढ़ते हैं। जहाँ भी कुछ कॉन्सेप्चुअल होता है वहाँ मैं बताने की कोशिश करता हूँ। अभी सिंपल कैलकुलेशन मैं क्या ही बताऊँ आपको। अब आपसे पूछा गया जैसे कि ये वाई अंडर रूट है, y cube minus y square आपको निकालना है जब वाई की वैल्यू छब्बीस है, तो डायरेक्ट वैल्यू में नहीं रखनी है हमको। पहले क्या करना है, यहाँ पे हम वाई को ऐसे ही एज इट इज़ छोड़ देंगे। यहाँ से क्या हम वाई स्क्वायर कॉमन ले सकते हैं, बिल्कुल ले सकते हैं। हमने वाई स्क्वायर कॉमन लिया, हमारा आ गया वाई माइनस वन अंदर बचा अंडर रूट के। अब आप फिर, अब आप फिर गए, ये देखिए ये स्क्वायर है, यहाँ मल्टीप्लाई में है, ये स्क्वायर है, इसके मल्टीप्लाई में, तो क्या हम वाई स्क्वायर को बाहर अंडर रूट के बाहर लाएंगे तो ये वाई बचेगा, तो बाहर हमारा बचा y square under root y minus one. अब वाई की वैल्यू है छब्बीस, अंडर रूट पच्चीस की वैल्यू कितनी हो गई, फाइव वाई स्क्वायर। अब भैया अब देखिए छब्बीस का स्क्वायर कितना है, छः सौ छिहत्तर इंटू पाँच, सॉरी इंटू पाँच। अब आप इसकी वैल्यू निकाल लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, रीजनिंग का एक क्वेश्चन, ये क्वेश्चन कुछ मुझे ठीक लगा। देखिए सेवन का, सेवन का रिलेशन है फिफ्टी सिक्स से, एट का रिलेशन है सेवेंटी टू से, तो आपसे नाइन का रिलेशन पूछ लिया गया है। आपसे किसका रिलेशन पूछा गया है, आपसे रिलेशन पूछा गया है भैया नाइन का रिलेशन बताओ। तो अब देखिए अब सेवन का रिलेशन फिफ्टी सिक्स से, हाँ, अब हम करते हैं सॉल्व, थोड़ा आप रंग बिरंगा बनाते हैं, मज़ा आएगा। वो ऐसे कि सात का रिलेशन अगर छप्पन से है तो क्या सेवन का एट टाइम्स है फिफ्टी सिक्स, आठ का रिलेशन बहत्तर से है तो एट का नाइन टाइम्स है सेवेंटी टू। तो जाहिर सी बात हम देख पा रहे हैं यहाँ पे एक बढ़ा तो आगे दस होना चाहिए, दस होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? तो नाइन इंटू टेन मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर आ गया नाइन्टी। सीधी सीधी सीरीज बढ़ रही बढ़ रही है, आप सभी देख पा समझ पा रहे होगे ईजिली। अब next question, easy question very, कि calculate simple interest calculate simple interest on a sum of rupees six thousand for four years at a rate of seven percent yearly. यानी कि हमको अब क्या निकालनी है, साधारण ब्याज निकालना है। साधारण ब्याज निकालना है, ऐसा ही हमसे पूछ लिया गया है कि ऐसा ही क्या होगा ये हमें बताना है। और आपको जो प्रिंसिपल दिया गया है वो है आपका छः हज़ार, छः हज़ार ये है आप, हाँ प्रिंसिपल है आपका छः हज़ार, माफ़ी चाहता हूँ डिस्टर्बेंस के लिए। और टाइम आपको कितना दिया है, टाइम दिया गया है चार साल, फोर इयर्स। और आपका रेट दिया है आपको सात परसेंट। सिंपली बस क्वेश्चन इतना है। अब हम सी आई कैसे निकालते हैं, सी आई में बेसिक हम क्या करते हैं, रेट और टाइम को मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो हमें सिंपल बस हमसे ये पूछ पूछा गया है सी आई, सी आई में सिंपल हमसे बस अगर सिंपल सी आई पूछी गई ना तो आप ये मान लीजिए बस आपसे परसेंटेज पूछा जा रहा है, वो ये कि हमको छः हज़ार का अट्ठाईस परसेंट बता दो, सॉल्व करके अपना आंसर निकाल लीजिएगा। Next question, A completes a work in ten days and B in fifteen days. If both of them work alternate alternate then time taken to complete the work. अच्छा, तो आपसे कहना गया है कि एक ए किसी काम को दस दिन में करता है, बी किसी बी उसी काम को पंद्रह दिन में करता है, और दोनों काम पे तो लग जाते हैं लेकिन दोनों एक दिन छोड़ के काम करते हैं, यानी अल्टरनेट काम करते हैं। यानी जिस दिन ए काम करेगा उस दिन बी नहीं करेगा, जिस दिन बी काम करेगा उस दिन ए नहीं करेगा, और दोनों लगातार काम करते रहेंगे। अब अच्छा, सबसे अच्छी अप्रोच हम क्या करेंगे, ए का टाइम हमको दिया है दस, बी का टाइम है पंद्रह, फिर से वही आप एलसीएम निकाल लोगे। बताओ भैया एलसीएम क्या आएगा, एलसीएम आपका आ जाएगा साठ। होप सभी ने कैलकुलेट कर लिया होगा। तो साठ आ गया। अब ए की इफिशिएंसी आपकी कितनी आ गई, ए की इफिशिएंसी आ गई छः और बी की आ गई चार, बी की आ गई चार। अब लेकिन क्या है कि ये दोनों साथ में काम नहीं कर रहे हैं, ये दोनों अल्टरनेट काम कर रहे हैं। तो अच्छा एक चीज़ ये बताओ कि पहले दिन सपोज दैट ए ने काम किया, दूसरे दिन बी ने काम किया, है ना, तो क्या दो दिन में दस काम हो गया? अब फिर अब पहले दिन ए ने काम किया, दूसरे दिन बी ने काम किया, तीसरे दिन फिर ए काम करेगा, तो ऐसे करके ये ऐसा नहीं हो जाएगा छः प्लस चार, अगले दिन फिर छः प्लस चार। तो क्या हम ये कह सकते हैं कि दो दिन में दस काम हो रहा है? दो दिन में दस काम हो रहा है। दस काम करने के लिए कितने दिन लग रहे हैं? टू डेज। तो साठ काम करने के लिए छः से मल्टीप्लाई कर दो, बारह दिन। बारह दिन आपके लगेंगे और ये आपका आंसर हो जाएगा। अब जीएस का एक question, what is known as golden fibre? Golden fibre के नाम से हम किसको जानते हैं? तो वो है आपका जूट। जूट को हम गोल्डन फाइबर कहते हैं। Next question, trypsin is produced in. Trypsin कहाँ प्रोड्यूस होता है? तो ट्रिप्सिन प्रोड्यूस होता है आपका पेनक्रियाज में, एंजाइम होता है, सबको पता होगा। अब हमारा next question, where is Konark sun sun temple? तो वो है आपका उड़ीसा में। सन टेम्पल कहाँ है? उड़ीसा में है। तो फ्रेंड्स इसी क्वेश्चन के साथ हमारा आज का एनालिसिस वीडियो यहीं पर एंड होता है। बोल चुका हूँ कि इस आपको जो भी हमने क्वेश्चन डिस्कस किए हैं इनका आपको पीडीएफ चाहिए तो हमारे टेलीग्राम पर आप जाएँ, टेलीग्राम पर, टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर हमको ज्वाइन कीजिए। और भी सारा बहुत सारे स्टडी मटेरियल एनटीपीसी से रिगार्डिंग हम वहाँ शेयर करते रहते हैं। हमारे कंपाइलेशन वीडियोज़ भी हैं एनटीपीसी के, मैथ्स के, जीएस के, उनको भी आप चेकआउट करके जाएँ। काफ़ी सारे क्वेश्चंस वहाँ से बन रहे हैं और हम जो डिस्कस कराते हैं उसी में से कुछ ना कुछ आता रहता है एग्जाम, एग्जाम में, क्योंकि एनटीपीसी में काफ़ी क्वेश्चंस रिपीट हो रहे हैं। तो आप ज़रूर ज़रूर से हमारे वीडियोज़ को चेकआउट करके जाएँ। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। कुछ आपके सजेशन हो तो आप हमें कमेंट में बता सकते हैं। चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। अभी के लिए हम यहीं पर <clears throat> आज का वीडियो ख़त्म करते हैं। कल हम आपको मॉर्निंग एनालिसिस में फिर से मिलेंगे। तब तक के लिए बाय बाय, गुड नाइट।